हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to easy cooking. Friends, आज हम बनाने वाले हैं मटर स्टफिंग आलू टिक्की चाट। बहुत ही ज़बरदस्त और डिलीशियस रेसिपी है। तो इसको बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिएगा, चलिए देखते हैं और बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हमें चाहिए मटर। मैंने यहाँ पर ये एक कप फ्रेश मटर ली है, जिसको मैंने दो तीन दफ़ा अच्छे से धो लिया है। अब ये मैंने मिक्सी जार ले लिया है। सारी की सारी मटर हम मिक्सी जार के अंदर डाल लेंगे और बस अब हम इसको दरदरा पीस के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर इसको बारीक नहीं पीसना है। ये देखिए, यहाँ पर ये मैंने मटर को दरदरा पीस के तैयार कर लिया है। इसको एक साइड रख लेंगे। इधर ये मैंने एक पैन ले लिया है, इसके अंदर एक टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डाल लेंगे। फ्लेम को यहाँ पर ऑन कर लेंगे और मीडियम फ्लेम रखेंगे। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा, हम इसके अंदर डाल देंगे धनिया पाउडर एक टीस्पून। इसी के साथ साथ डाल देंगे हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून और बस दोनों को मिक्स कर लेंगे। हल्का सा इनको भुन जाने देंगे और फ्लेम को यहाँ पर मीडियम रखेंगे। और जैसे ये हल्के से भुन जाएंगे, फिर हम इसके अंदर डाल देंगे मटर, जो हमने मटर को दरदरा पीस के तैयार किया हुआ है। तो यहाँ पर हम इसके अंदर ये मटर डाल देंगे। सारी की सारी मटर हम मिक्सी जार से निकाल लेंगे और पैन के अंदर डाल देंगे। ये देखें, तो सारी की सारी मिक्सी जार से बाहर निकाल लेना है और पैन के अंदर डाल देना है। तो यहाँ पर हम इसको खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इसमें चम्मच चलाते हुए इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए पकने देंगे। फ्लेम को यहाँ पर मीडियम रखेंगे। और ये देखिए, यहाँ पर ये मैंने इसको एक डेढ़ मिनट के लिए पका लिया है। अब हम फ्लेम को एकदम लो कर लेंगे और इसके अंदर डाल देंगे थोड़े पाउडर मसाले। तो सबसे पहले हम इसके अंदर डाल देंगे जीरा पाउडर एक टीस्पून, चाट मसाला डाल देंगे एक टीस्पून, लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे अपने टेस्ट के हिसाब से और बस सारी चीज़ों को खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को मैंने यहाँ पर लो रखा हुआ है और इसी के साथ साथ हम यहाँ पर डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के हिसाब से। तो ये देखिए, ये मैंने नमक लिया है, तो ये भी डाल देंगे और बस वापस से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। हम इसको मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। तो यहाँ पर इसको खूब अच्छे से भुन जाने देंगे। जब तक हमारे मसाले और मटर खूब अच्छे से नहीं भुन जाते, हम इसको इसी तरह से पकाते रहेंगे और इसके अंदर चम्मच चलाते रहना है ताकि ये पैन के अंदर ना चिपके। तो बस इसी तरह से हम इसको पका लेंगे। और ये देखिए, यहाँ पर ये मैंने मटर को पका लिया है, एकदम ड्राई सी दिखने लगी है। अब हम गैस फ्लेम बंद कर देंगे और इसको एक साइड रख लेंगे।
इधर ये मैंने आलू लिए हैं, ये मैंने 500 ग्राम उबले हुए आलू लिए हैं जिनको मैंने उबाल के अच्छे से ठंडा कर लिया है। तो यहाँ पर ये देखिए आलू को हम इस तरह से छील के तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो बस इसी तरह से हम सारे के सारे आलू छील कर तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा और आप इस रेसिपी को ज़रूर से बनाइएगा, ज़रूर से एंजॉय कीजिएगा। बहुत ही अच्छी रेसिपी है और बनाना बहुत ही आसान है। तो यहाँ पर ये मैंने सारे के सारे आलू छील के तैयार कर लिए हैं। अब ये मैंने कद्दूकस लिया है, तो यहाँ पर आलू को हम कद्दूकस कर लेंगे। आप चाहे तो इसको बारीक की साइड कद्दूकस कर ले या फिर मोटी साइड कद्दूकस कर ले। तो बस इसी तरह से हम सारे के सारे आलू कद्दूकस कर लेंगे। और ये मैंने आलू को कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसके अंदर अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे और इसी के साथ साथ मैंने यहाँ पर ये चार टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर लिया है, ये डाल देंगे। आप चाहे तो यहाँ पर कॉर्नफ्लावर की जगह चावल का आटा भी डाल सकते हो या फिर अरारोट भी डाल सकते हो। मैंने यहाँ पर ये चार टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर डाल दिया है और बस सारी चीज़ों को खूब अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरह से बहुत ही अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। हम इसको खूब अच्छे से गूंद के तैयार कर लेंगे। हम इसको बिल्कुल डो के जैसा तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से इसको मिक्स करते रहना है और खूब अच्छे से इसको बिल्कुल मुलायम कर लेना है और इसको खूब अच्छे से गूंद के तैयार कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर ये हमारा डो एकदम तैयार हो चुका है, बहुत ही ज़बरदस्त और चिकना सा हो गया है। तो अब हम इसके अंदर से छोटे-छोटे से ये इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस तोड़ लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो यहाँ पर आप जितनी भी बड़ी टिक्की बनाना चाहते हो, छोटी बनाना चाहते हो, उसी साइज़ से आप यहाँ पर ये आलू के बराबर बराबर पीसेस तोड़ लेना। तो ये देखिए यहाँ पर ये मैंने आलू के बराबर बराबर पीसेस तोड़ लिए हैं। ये देखिए अब हम इसको इस तरह से गोल गोल कर लेंगे। तो यहाँ पर ये हम इसी तरह से सारे के सारे आलू को ये देखिए एक एक पीस लेंगे और इसको इस तरह से गोल कर लेंगे। इसी तरह से हम इसके ये गोले से तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो के नीचे रेड बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा और इसी तरह की आसान रेसिपी देखने के लिए घंटे पर ज़रूर से क्लिक करें। उसी से मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको पहुंचेगी और ये बिल्कुल फ्री है। तो ये देखिए यहाँ पर ये मैंने आलू के गोले से तैयार कर लिए हैं। इसी तरह से हम बाकी के सारे तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए यहाँ पर ये मैंने आलू के गोले से तैयार कर लिए हैं। अब ये जो हमने मटर को पकाकर तैयार किया हुआ था ये भी ठंडी हो चुकी है।
तो यहाँ पर इसको पूरी तरह से ठंडी कर लेनी है। तो जैसे ही पूरी तरह से ठंडी हो जाएगी, देखिए हम इसका भी इसी तरह से थोड़ा थोड़ा हाथ में इस तरह से ये मटर का डो ले लेंगे और इसको इस तरह से छोटे छोटे गोले बना लेंगे। तो ध्यान रखें, जितना बड़ा हमने आलू का गोला बनाया है उससे आधा रखना है हमें ये। आप इसको साइज में देख सकते हो। आलू के जो गोले हमने बनाए हैं वो थोड़े बड़े हैं और यहाँ पर जो हमने मटर के बनाए हैं वो थोड़े छोटे हैं। तो बस इसी तरह से हम सारे के सारे गोले बनाकर तैयार कर लेंगे और फिर हम इससे बनाएंगे टिक्की। तो यहाँ पर इसी तरह से दोनों तरह के ये गोले से बनाकर तैयार कर ले। तो ये देखिए यहाँ पर ये मैंने सारे के सारे बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम ये आलू का एक एक गोला लेंगे, हाथ में इस तरह से रखेंगे, थोड़ा सा फैला लेंगे। हम इसको हथेली के ऊपर इस तरह से रख के थोड़ा फैला लेंगे और ये जो हमने मटर मसाला का गोला सा बनाया है ये हम इसके अंदर रखेंगे और आप देख पा रहे होंगे इस तरह से इसके चारों साइड से किनारे उठाते हुए हम इसको बंद कर देंगे। देखिए इस तरह से। और अगर आपको लगे यहाँ पर ये चिपक रहा है तो आप यहाँ पर हाथ को थोड़ा सा गीला कर लेना है। देखिए इस तरह से थोड़ा सा पानी लगा लेना और इसको खूब अच्छे से गोल कर लेना है। एकदम इसको गोल कर लेंगे, फिर हम इसको इस तरह से थोड़ा सा चपटा कर लेंगे। देखिए इस तरह से। तो बस ये देखिए यहाँ पर हम इसको टिक्की का शेप दे देंगे। तो इसी तरह से हम सारे के सारे ये बनाकर तैयार कर लेंगे कि एक आलू का गोला लेंगे, इसके अंदर रखेंगे ये हम मटर का गोला और बस इसका किनारा उठाते हुए हम इसको खूब अच्छे से एकदम सील कर देंगे। और इसको गोल करने के बाद फिर हम इसको थोड़ा सा चपटा कर लेंगे और इसको टिक्की का शेप दे देंगे। और बस इसी तरह से हम सारी की सारी टिक्की बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पर ये दूसरी वाली भी हमारी तैयार हो चुकी है। तो बस इसी तरह से सारी की सारी टिक्की बनाकर तैयार कर लेनी है। और यहाँ पर ये मैंने सारी की सारी टिक्की बनाकर तैयार कर ली है। आप चाहे तो इसको यहाँ पर फ्रीज भी कर सकते हो। तो ये फ्राई होने के लिए बिल्कुल तैयार है। इधर ये मैंने तवा ले लिया है, मैंने यहाँ पर ये लोहे का तवा लिया है। तो यहाँ पर हम फ्लेम को ऑन कर लेंगे। तवे के ऊपर करीबन दो टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डाल देंगे और ऑयल को हम इस तरह से तवे के ऊपर खूब अच्छे से फैला लेंगे। फ्लेम को यहाँ पर मीडियम रखेंगे, फ्लेम को हाई नहीं करना है। मीडियम फ्लेम पर हम टिक्की को फ्राई करेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर कुकिंग ऑयल को खूब अच्छे से तवे पे फैला दिया है, फ्लेम को भी मैंने ऑन कर दिया है और यहाँ पर मैंने मीडियम फ्लेम रखा हुआ है। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा फिर हम एक एक करके इसके अंदर ये टिक्की डाल देंगे। देखिए इस तरह से। तो आपके तवे पर जितनी भी टिक्की आ जाए आप उतनी डाल लेना और इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। देखिए मैंने यहाँ पर ये टिक्की डाल दी है। तो यहाँ पर हम इनको ऐसे ही छोड़ देंगे। जैसे ये थोड़ी सिक जाएगी फिर हम इनको दूसरी साइड पलट लेंगे। और ध्यान रखें फ्लेम को मीडियम रखें, फ्लेम को बिल्कुल भी नहीं बढ़ाना है।
तो चलिए यहाँ पर ये थोड़ी फ्राई हो चुकी है। अब हम इसको दूसरी साइड पलट लेंगे और इधर से भी हम इसको इसी तरह से सिक जाने देंगे। तो हम इसको दोनों साइड से उलट पलट कर खूब अच्छे से एकदम गोल्डन कलर आ जाने तक सेक लेंगे। एकदम क्रिस्पी हो जाने तक सेकेंगे हम इसको। तो फ्लेम को मीडियम में रखेंगे, तभी हमारी जो टिक्की है वो एकदम क्रिस्पी रहेगी। तो इसी तरह से हम इसको थोड़ी थोड़ी देर के बाद उलट पलट कर अच्छे से सेकेंगे। तो यहाँ पर ये देखें, ये हमारी टिक्की सिक्के बिल्कुल तैयार हो चुकी है। बहुत ही प्यारा खूबसूरत कलर आ गया है और बहुत ही ज़बरदस्त सी हमारी टिक्की सिक्के तैयार हो गई है। बहुत ही प्यारा कलर आ गया है। तो यहाँ पर जो हमारी टिक्की सिक चुकी है उसको हम निकाल लेंगे और बाकी जो हमारी टिक्की अभी पूरी तरह से नहीं सिकी है उसको हम खूब अच्छे से और सेक लेंगे और इसको हम इसी तरह से सेक कर तैयार करेंगे। और ये देखिए यहाँ पर ये हमारी टिक्की सिक्के बिल्कुल तैयार हो चुकी है। ये चाट बनने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब हम इससे चाट बनाएंगे। आप चाहे तो इसको ऐसे भी चाय के साथ खा सकते हो। तो आप प्लेट में जितनी भी टिक्की रखना चाहते हो, दो या तीन या फिर चार, उतनी ही आप प्लेट के अंदर ये टिक्की रख लेना। ये देखिए एकदम ज़बरदस्त और बढ़िया सी ये हमारी टिक्की बनी है, एकदम मसालेदार इसके अंदर ये मटर डली हुई है। तो टिक्की के ऊपर हम डाल देंगे ये दही जो मैंने फेंट ली है। दही के अंदर मैंने थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी चीनी डाल के खूब अच्छे से इसको फेंट लिया है। दही अपनी पसंद से आप कम ज़्यादा डाल सकते हो। इसी के साथ साथ हम इसके अंदर डाल देंगे हरी चटनी। ये हमारी हरी तीखी चटनी है, ये डाल देंगे अपनी पसंद से कम या ज़्यादा। इसी के साथ साथ डाल देंगे हम यहाँ पर ये इमली की खट्टी मीठी चटनी, तो ये भी अपनी पसंद से आप कम ज़्यादा डाल सकते हो। ये सारी रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, अगर आप इसको बनाना चाहते हो तो बना सकते हो। और बस इसके ऊपर डाल देंगे अब हम कुछ पाउडर मसाले। तो सबसे पहले हम डाल देंगे जीरा पाउडर अपनी पसंद से कम या ज़्यादा। इसी के साथ साथ डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर अपनी पसंद से, नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। और इसी के साथ साथ यहाँ पर डाल देंगे हम ये आलू भुजिया। मैंने यहाँ पर ये आलू भुजिया ली है, ये देखें। तो यहाँ पर ये थोड़ी सी हम आलू भुजिया भी डाल देंगे। और बस ये ज़बरदस्त सी मज़ेदार बहुत ही बढ़िया सी हमारी आलू टिक्की बनके तैयार हो चुकी है, जिसको आप आसानी से तैयार कर सकते हो। तो फ्रेंड ज़रूर से बनाएं, ज़रूर से एंजॉय करें। आपको रेसिपी कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताएं। फिर मिलेंगे एक और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।